स्वागत है आपका अपने चैनल Hatkepredictor में। तो आज हम बात करने वाले हैं champions 11 versus chargers 11 का जो मैच नंबर छः है Karbonn Andhra T20 का। करीबन डेढ़ बजे मैच स्टार्ट होने वाला है। इसमें आपको प्रोबेबल 11 और ग्रैंड लीग की सजेशंस की बात हम करेंगे, क्योंकि ये मैच जो है बहुत अच्छा है ग्रैंड लीग के लिए। स्मॉल लीग के लिए तो आपको ऑलमोस्ट सेफ प्लेयर्स लेने पड़ेंगे, लेकिन ग्रैंड लीग में आप कुछ मतलब चार पांच ऐसे प्लेयर्स हैं जो कि अच्छे प्लेयर्स हैं लेकिन लास्ट मैच में परफॉर्म नहीं कर पाए थे। अब दुनिया जो लास्ट मैच परफॉर्म कर रही है उनके साथ जा रही है। आप चाहो तो ग्रैंड लीग में बहुत सारे प्लेयर्स को ट्राई कर सकते हो। तो चलो उसी बारे में अभी बात कर लेते हैं। यहाँ पे लास्ट मैच में देखो चैंपियंस 11 की तरफ से मुनीश वर्मा और वंशी ने ओपन किया था। वंशी ने 28 किया, मुनीश वर्मा 0 पे आउट हो गया, प्लस बॉलिंग करके एक विकेट लिया था। P Subramaniam one down नौ run, Ricky Bhui 24, Ashwin Hebbar 57 not out plus 0 wicket, Rakesh Augustine एक रन पे रन आउट हो गया, जहीर अब्बास 21 not out की पारी खेला था नीचे बैटिंग करते हुए। अब बॉलिंग की जब बारी आई तो स्नेहा किशोर ने एक विकेट लिया, विनय कुमार ने एक विकेट, वर्षित रेड्डी ने एक विकेट और शिवा कुमार जो कि बहुत अच्छा बॉलर है लेकिन विकेटलेस गया था। अब इनके बॉलिंग डिपार्टमेंट की यहाँ पे बात करें तो विनय कुमार ने तीन ओवर की गेंदबाजी 25 रन एक विकेट, वर्षित रेड्डी तीन ओवर 34 रन एक विकेट, अश्विन हेब्बार ने दो ही ओवर डाला था 29 रन दिया 0 wicket, Munish Verma 3.5 overs 37 run एक विकेट लिया, स्नेहा किशोर ने चार ओवर सिर्फ 18 रन दिया एक विकेट लिया और शिवा कुमार को भी दो ही ओवर मिला था, 15 रन की मतलब 15 रन इसने पिटवाए थे, विकेट लेस गया था। अब बात कर लेते हैं यहाँ के देखो प्लेयर्स की। अब ये रहा इनका प्रोबेबल 11, मतलब कि यही हो सकता है, ओपनर्स भी यही हो सकते हैं और थोड़ा रिकी भुई को यहाँ पे ऊपर भेजा जा सकता है। वो मेरे हिसाब से मुझे लग रहा है कि रिकी भुई और अश्विन हेब्बार ऊपर आ सकते हैं, पी सुब्रमण्यम यहाँ पे नीचे जा सकता है। अब यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में बात करें तो वंशी कृष्णा ओपन कर रहा है, प्लस देखो अपोजिट में कौन है यहाँ पे, कोना श्रीकर भरत है, तो इनका एक बार देख लेते हैं। अब यहाँ से चार्जर्स 11 से क्या हुआ, कोना श्रीकर भरत और वही संदीप ने ओपन किया, श्रीकर भरत ने 64 किया, वही संदीप दो रन पे रन आउट हो गया। उसके बाद आया नीतीश कुमार रेड्डी जो कि दो ही रन कर पाया प्लस जीरो विकेट, बड़ोपति सुमंत 16, के धीरज लक्ष्मी 10 रन प्लस एक विकेट, एस के राशिद ने अच्छा खेला था 21 not out की पारी, के पी साई राहुल नीचे बैटिंग करते हुए एक रन किया प्लस चार विकेट इसने लिया हुआ था लास्ट मैच में। विनय ने एक विकेट लिया 16 रन करके, बंडारू अयप्पा एक रन प्लस एक विकेट और सिद्धार्थ ने दो विकेट, वही प्रमोद ने एक विकेट यहाँ पे लिया हुआ था। अब जब बॉलिंग की बात आई तो बंडारू अयप्पा एक ही प्लेयर है जो अभी तक यहाँ पे मेड इन डाल पाया है, तीन ओवर एक मेड इन पाँच रन एक विकेट और प्लेयर भी बहुत अच्छा है, रणजी में भी आ, मतलब रिप्रेजेंट करता है, आंध्रा को रिप्रेजेंट करता है। आप चाहो तो यहाँ पे देख सकते हो, मैंने लास्ट टाइम भी आपको कहा था। और प्लस ये डेक्कन चार्जर्स वगैरह आईपीएल भी रिप्रेजेंट कर चुका है, तो ये यहाँ से इम्पोर्टेंट था ही। लास्ट मैच में भी बताया था कि बंडारू अय्यप्पा इंपॉर्टेंट रहेगा। वही प्रमोद, इसका स्टैट्स मुझे मिला नहीं था, लेकिन एक विकेट इसने ज़रूर लिया था। केपी साई राहुल को भी हमने कहा था कि लास्ट मैच में इंपॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन बैटिंग नीचे कर रहा है, भले ही बैटिंग नीचे कर रहा हो लेकिन बॉलिंग से चार विकेट जरूर इसने लिए थे। नीतीश कुमार रेड्डी ने तीन ओवर की गेंदबाजी की और बैटिंग कहाँ पे कर रहा है भाई, वन डाउन पे बैटिंग कर रहा है नीतीश कुमार रेड्डी। सी सिद्धार्थ दो विकेट निकाल के गया। बी विनय नीचे बैटिंग करते हुए सोलह रन किए प्लस एक विकेट भी लिया। धीरज लक्ष्मी थोड़ा ऊपर बैटिंग कर रहा है, प्लस इसने जीरो पर मतलब एक ओवर डालने के लिए आया था, उसी में इसको विकेट मिला था के धीरज लक्ष्मी को। अब इनकी बात करें तो देखो यहाँ से चैंपियंस इलेवन की हम बात कर लेते हैं। ऊपर गिरिनाथ ने लास्ट मैच में खेला नहीं था, अगर खेलता है तो उतना कुछ खास प्लेयर नहीं है इसके सामने, क्योंकि दो अच्छे प्लेयर्स हैं हमारे पास, एक वंशी कृष्णा, एक कोना श्रीकर भरत। एक विकेट कीपिंग सेक्शन से इनकी टीम से हो गया कोना श्रीकर भरत। अब सब दुनिया कोना श्रीकर भरत के साथ है, आप इसके साथ भी जाओ, मतलब ये नहीं कह रहा हूँ कि इसको ड्रॉप कर दो, अच्छा प्लेयर है, India under nineteen, India blue, India green को रिप्रेजेंट भी कर चुका है, तो आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है। इसके साथ साथ आप वंशी कृष्णा को भी लेकर चल सकते हो, क्योंकि वंशी कृष्णा ये भी ओपन कर रहा है लेकिन दुनिया इसको ले नहीं रही है। और लास्ट मैच में इसने भी अट्ठाईस रन किया था, लेकिन कोना श्रीकर भरत ने फिफ्टी जड़ा था, मतलब फिफ्टी प्लस सिक्सटी फोर यहाँ पे किया हुआ था। अब उसके बाद क्या हुआ भाई, यहाँ से चैंपियंस इलेवन से मुनीश वर्मा, मुनीश वर्मा का भी चलो हम एक काम करते हैं Dream11 पे ही जाके बात कर लेते हैं। हाँ तो देखो अभी यहाँ पे ये भी ओपन कर रहा है, ये भी ओपन कर रहा है, ये तो खेला नहीं था, इसको छोड़ दो, अगर खेलेगा भी तो उतना कुछ खास प्लेयर है नहीं। तो इसके साथ साथ आप वंशी कृष्णा को भी ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में नहीं, स्मॉल लीग में कोना श्रीकर भरत को ही लेकर जाना, वंशी कृष्णा को सिर्फ ग्रैंड लीग में ट्राई करना। अब बैटिंग सेक्शन की बात आई तो रिकी भुई इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आ, मतलब India under nineteen, India green, India blue को भी रिप्रेजेंट करता है, प्लस आपको मतलब आईपीएल में भी रिप्रेजेंट कर चुका है, तो रिकी भुई यहाँ से इंपॉर्टेंट है। अब एस के राशिद, एस के राशिद का परसेंटेज देखो एटी थ्री परसेंट है, लेकिन ये नीचे बैटिंग कर रहा है। अब ऊपर बैटिंग कौन कर रहा है, अगस्टाइन, बड़ोपति सुमंत और वही संदीप। वही संदीप ओपन कर रहा है, तो आपके लिए वही संदीप थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। मतलब लास्ट मैच में कुछ कर नहीं पाया था, ऐसा नहीं है कि हर मैच में कुछ नहीं करेगा, किसी ना किसी मैच में तो बड़ा करने ही वाला है। स्टैट्स भी अच्छा है इसका, स्टैट्स भी एक बार हम देख लेंगे, पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं। अब एक हो गया, देखो वही संदीप को आप ले सकते हो ग्रैंड लीग में, बड़ोपति सुमंत को आप ले सकते हो, आगस्टाइन को आप ले सकते हो ग्रैंड लीग में। बाकी दुनिया जो जा रही है रिकी भुई, राशिद और धीरज लक्ष्मी के साथ, ये तीन प्लस विकेट कीपिंग सेक्शन से बात करें तो ऐसे दुनिया लेकर जा रही है। आप इन बाकी प्लेयर्स को जो मैं बता रहा हूँ उनको आप ट्राई कर सकते हो, सुमंत, वही संदीप और अगस्टाइन को। अब ऑलराउंडर सेक्शन में आए तो दुनिया है किसके साथ, हेब्बार के साथ, राहुल के साथ और विनय के साथ। अब यहाँ पे देखो मुनीश वर्मा जो कि ओपन कर रहा है, प्लस तीन ओवर की गेंदबाजी भी करते हुए दिखा था, मतलब दो तीन ओवर बॉलिंग भी कर रहा है, ओपन भी कर रहा है, लेकिन इसको कोई ले नहीं रहा है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नीतीश कुमार रेड्डी स्टेट या स्टेट लेवल या फिर नेशनल लेवल पर रिप्रेजेंट करता है और अपने खोटे के पूरे ओवर डाल रहा है, वन डाउन बैटिंग कर रहा है, लेकिन इसको भी कोई ले नहीं रहा है। स्टैट्स भी इसका भी अच्छा है। पी सुब्रमण्यम ने बॉलिंग नहीं की थी लेकिन वन डाउन बैटिंग कर रहा था लास्ट मैच में, तो यहाँ से ये तीन प्लेयर ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छे हो सकते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से। अब बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो बंडारू अयप्पा तो मस्ट पिक है। सिद्धार्थ ने दो विकेट लिया था इसीलिए दुनिया इनको ले रही है। अब दुनिया भूल किसको गई है, एक तो है यहाँ से साई कुमार, साई कुमार को भूल गई है। लास्ट मैच में भले ही इसने दो ओवर डाला था लेकिन इसका स्टैट्स वगैरह अच्छा है, मैं आपको वो भी दिखा दूंगा। वही प्रमोद, इसने भी बॉलिंग अच्छी की थी, इसको भी मतलब कोई ले नहीं रहा है। अगर ये खेलता है ब्रह्मा तेजा तो आपके लिए अच्छी पिक रहेगी। अब यहाँ से बात करें वर्षित रेड्डी की, वर्षित रेड्डी भी अच्छा बॉलर है लेकिन इसको भी कोई ले नहीं रहा। साई किशोर बहुत अच्छा बॉलर है, इसका भी स्टैट्स मैं आपको दिखा दूंगा, लेकिन इसको भी कोई उतना ज़्यादा प्रीफर नहीं कर रहा है। सब लोग क्या कर रहा है, इस पे या फिर इस पे जा रहे हैं, साई किशोर या फिर विनय कुमार ले रहे हैं सब लोग। आप ग्रैंड लीग में क्या कर सकते हो, ट्राई कर सकते हो वर्षित रेड्डी को सिद्धार्थ की जगह पे या फिर साई कुमार को सिद्धार्थ की जगह पे, मतलब इसको और बंडारू अयप्पा को ड्रॉप मत करना। सिद्धार्थ और विनय कुमार की जगह पे कोई दो बॉलर आप दूसरे यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। तो चलो अभी बात कर लेते हैं यहाँ पे स्टैट्स की इनके। पहले तो चैंपियंस इलेवन की बात कर लेते हैं। चैंपियंस इलेवन में अभी रिकी भुई जो मैंने आपको बताया था, इंडिया अंडर नाइनटीन, मतलब India under nineteen, India blue, India green और आईपीएल जो रिप्रेजेंट करता है वो आपको ऐसे डबल कलर्स में दिख जाएगा। तो यहाँ पे डबल कलर में रिकी भुई को रखा हुआ है। राकेश अगस्टिन ऊपर बैटिंग कर रहा है, डिसेंट बैट्समैन है, ज़रूरत पड़ने पे बॉलिंग भी कर सकता है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। जहीर अब्बास को तो लोग ले ही रहे हैं क्योंकि इसने अच्छा खेला भी था लास्ट मैच में। अब यहाँ पे देख सकते हो ट्वेंटी वन not out की पारी इसने खेली थी, लेकिन इसकी जगह पे आप किसको ट्राई कर सकते हो बैटिंग सेक्शन से। ध्रुव कुमार रेड्डी अगर खेलता है तो आप लेकर चल सकते हो, इसने खेला नहीं था तो उतना प्रेफर नहीं करेंगे। अभी अपोनेंट की बात करें तो मतलब चार्जर्स इलेवन के बैटिंग सेक्शन से अगर प्रेफर करना चाहें तो देखो वही संदीप है।
अब यहाँ पे वही संदीप को क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि लास्ट मैच में ओपन किया था, रन आउट हो गया था दो रन पे, लेकिन प्लेयर बहुत अच्छा है। स्टैट्स आप यहाँ पे देख सकते हो, स्टेट या नेशनल लेवल पे रिप्रेजेंट करता है, ब्लू कलर में यहाँ पे दिया हुआ है। एवरेज 39.75 का है क्लब लेवल, क्लब मतलब क्लब लेवल में। ज़रूरत पड़ने पे आपको ये भी बॉलिंग करते हुए दिख सकता है। 33 इनिंग्स में 30 विकेट्स वही संदीप ने निकाला हुआ है, तो वही संदीप भी आपके लिए एक बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक हो सकती है, स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग हो। अब उसके बाद यहाँ से बात करें चैंपियंस इलेवन की ऑलराउंडर सेक्शंस की, तो अश्विन हेब्बार तो इम्पोर्टेंट है ही, इसको लेना ही है। मुनीश वर्मा, इसको कोई ले नहीं रहा है, मैंने आपको बताया भी था। ओपन कर रहा है, मतलब ओपन कर रहा है प्लस अपने ओवर के कितने कोटे के ओवर में डाल रहा है। देखो मुनीश वर्मा 3.5 ओवर्स, मतलब पूरे चार ओवर इसने किए थे, 37 रन दिया, एक विकेट लिया। प्लस ओपन करके उतना कुछ कर नहीं पाया था, जीरो पे आउट हो गया था, लेकिन एक अच्छी पिक हो सकती है आपके लिए मुनीश वर्मा की। आप सुब्रमण्यम की बात करें तो इसने बॉलिंग तो नहीं की थी, लेकिन अगर बॉलिंग करेगा तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, अगर बॉलिंग नहीं कर रहा है तो इसको ड्रॉप करके चल सकते हैं। कौशिक अगर खेलता है तो उतना कुछ खास है नहीं। अपोनेंट की बात करें चैंपियंस इलेवन की, मतलब चार्जर्स इलेवन की, सॉरी चार्जर्स इलेवन की बात करें ऑलराउंडर सेक्शन में तो नीतीश कुमार रेड्डी, ये भी इंडिया ब्लू इंडिया ग्रीन को रिप्रेजेंट करता है। प्लस इसका स्टैट्स भी अच्छा है, क्लब लेवल पे 42.85 का इसका एवरेज है, 39 इनिंग्स में 57 विकेट्स इसने निकाला हुआ है। वन डाउन बैटिंग कर रहा है लेकिन कोई ले नहीं रहा है इसको। केपी साई राहुल को सब ले रहे हैं क्योंकि इसने चार विकेट लास्ट मैच में लिया था। अब हमें रिस्क नहीं लेना, इसको ड्रॉप करके लेकर चलना ही पड़ेगा, इसीलिए कह रहा हूँ ग्रैंड लीग में नीतीश कुमार रेड्डी, वर्मा को आप ट्राई कर सकते हो। अब बाकी रहा विनय, विनय को भी बहुत लोग ले रहे हैं, आप भी चाहो तो लेकर चल सकते हो। स्टैट्स भी अच्छा है विनय का, उतना ख़राब नहीं है, स्टैट्स भी अच्छा है। अब उसके बाद बात करें बॉलिंग सेक्शन की, तो दो प्लेयर ऑलराउंडर के हो गए। अब बॉलिंग में देखो विनय कुमार, इसने कितना ओवर डाला था यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं। अब विनय कुमार ने तीन ओवर डाला, पच्चीस रन पिटवाए, एक विकेट लिया था। उसके बाद शिवा कुमार देखो दो ओवर पंद्रह, स्नेहा किशोर चार ओवर अठारह। तो अब यहाँ से बात करें तो विनय कुमार की जगह पे शिवा कुमार और स्नेहा किशोर को हम प्रेफर कर सकते हैं। स्नेहा किशोर आईपीएल रिप्रेजेंट कर चुका है डेक्कन चार्जर्स या फिर सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से। शिवा कुमार जो क्या है नेशनल लेवल या फिर इंटरनेशनल लेवल पे खेल चुका है। वर्षित रेड्डी का भी आप स्टैट्स यहाँ पे देख सकते हो, बैटिंग मिलने पे वर्षित रेड्डी भी स्कोर करते हुए भी आपको दिख सकता है। 63 इनिंग्स में 85 विकेट्स इसने लिए हैं। तो यहाँ से मेरे लिए इंपॉर्टेंट है ये दो, शिवा कुमार और स्नेहा किशोर, इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। अब इनकी बात करें चार्जर्स इलेवन की, तो इनके बॉलर्स का रिकॉर्ड यहाँ पे रहा कि कितना कितना ओवर्स इन्होंने किया हुआ है। अब यहाँ पे एक बार देख लेते हैं, एक नज़र डाल लेते हैं। अब बंडारू अय्यप्पा को तो लेकर चलना ही है। संतोष कुमार अगर खेलता है तो आप इसको ट्राई कर सकते हो, डिसेंट पिक रहेगा। सिद्धार्थ ने लास्ट मैच में दो विकेट लिया था, लेकिन इसका कोई स्टैट्स है नहीं, तो यहाँ से उतने कोई अच्छे ऑप्शन नहीं है। ब्रह्मा तेजा अगर खेलता है तो ब्रह्मा तेजा एक बहुत अच्छी पिक हो सकती है, ऊपर बैटिंग करते हुए दिख जाएगा। प्लस आपको 47 इनिंग्स में 70 विकेट्स भी लिया हुआ है, तो बॉलिंग भी पूरे अपने कोटे के करते हुए दिख जाएगा। तो ये होगा इंपॉर्टेंट प्लेयर्स। अब यहाँ से Dream11 Team की सेफ टीम की बात करें तो देखो ये सेफ टीम हो सकती है स्मॉल लीग के लिए। डिफरेंशियल्स मैंने आपको बता दिया Dream11 पे ही जाके, तो वहाँ से आप डिफरेंशियल पिक्स ले सकते हो। यहाँ पे भी मैंने लिया हुआ है, बड़ोपति सुमंत को लिया हुआ है और यहाँ से नीतीश कुमार रेड्डी को लेके वाइस कैप्टन किया हुआ है। आप चाहो तो इसके साथ जा सकते हो या फिर सीधा सीधा कैप्टन के पी साई राहुल को कर दो और वाइस कैप्टन अश्विन हेब्बार को कर दो, या फिर एक मुनीश वर्मा भी अच्छी ऑप्शन है आपके लिए। आप जो ग्रैंड लीग पिक्स रहेंगे उनको ज़रूर ट्राई करना, अगर अच्छा करते हो तो टेलीग्राम पे या फिर कमेंट करके ज़रूर बताना। कुछ भी सजेशंस हो तो कमेंट कर देना, कमेंट सेक्शन में आपको इसका रिप्लाई मिल जाएगा। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।